Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि branch personal loan एप्लीकेशन से लोन के लिए कैसे अप्लाई करना है, इंटरेस्ट रेट कितना लगता है, रिपेमेंट करने का समय कितना दिन के लिए मिलेगा और क्या ये एप्लीकेशन सचमुच में आधार कार्ड से पचास हज़ार तक का लोन प्रोवाइड करता है, ये एप्लीकेशन रियल एप्लीकेशन है या फेक एप्लीकेशन है, आरबीआई एनबीएफसी द्वारा ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है या नहीं। तो सबसे पहले branch personal cash loan application का रिव्यू करूंगा, देन आपको इस एप्लीकेशन के थ्रू आधार कार्ड से पचास हजार तक का लोन लेने का तरीका बताऊंगा। तो अगर आप जो जो स्टेप मैं बताऊंगा, अगर आप उस उस स्टेप को फॉलो करते हो तो आपको मात्र तीन मिनट के अंदर आपका लोन अप्रूव होकर के डायरेक्टली आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करो। तो सबसे पहले branch loan एप्लीकेशन की अगर रिव्यू की अगर मैं बात करूं तो 4.4 रिव्यू देखने के लिए मिल जाते हैं और इसकी डाउनलोडिंग की मैं बात करूं तो 10 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने branch personal loan एप्लीकेशन को डाउनलोड करके यहां से आधार कार्ड से दो मिनट के अंदर पचास हजार तक का लोन अप्रूव करा रहे हैं और लोगों का लोन भी अप्रूव हो रहा है। और वीडियो के लास्ट में बोनस टिप्स भी देने वाला हूं। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन की अबाउट फीचर्स के बारे में मैं आपको बताऊं कि सचमुच में पचास हजार तक का लोन प्रोवाइड करता है, आरबीआई एनबीएफसी द्वारा ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है, रिपेमेंट करने का समय कितना दिन के लिए मिलता है, इंटरेस्ट रेट कितना लगता है। तो गाइस मैं आपको बताऊं एक एक करके, यदि अगर आप branch personal cash loan application से लोन के लिए अप्लाई करते हो तो इस एप्लीकेशन में आपको सात सौ पचास रुपया से लेकर के पचास हजार तक का आपका लोन प्रोवाइड किया जाता है। रिपेमेंट करने का समय बासठ दिन से लेकर के छह महीने तक का आपको रिपेमेंट करने का समय मिलता है। इंटरेस्ट रेट की अगर मैं बात करूं तो दो परसेंट से लेकर के तीस परसेंट तक का आपका इंटरेस्ट रेट लगता है। ये डिपेंड करता है आपके अपने प्रोफाइल के ऊपर। यदि अगर आप इसका रिपेमेंट का मेथड समझो, यदि अगर आप इस एप्लीकेशन के थ्रू लोन के लिए अप्लाई करते हो तो इंटरेस्ट रेट कितना लगेगा, रिपेमेंट करने का प्रोसेस क्या क्या होता है, तो मैं आपको एग्जांपल के रूप में बताऊं। यदि अगर आप branch loan एप्लीकेशन के थ्रू लोन के लिए अप्लाई करते हो और आपका पंद्रह हजार का लोन अप्रूव हो गया, एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता रहा हूं, इससे ज्यादा भी अप्रूव हो सकता है। रिपेमेंट करने का समय छह महीने के लिए मिलता है, एआरपी बानवे परसेंट और आपका मंथली यहाँ पे इंटरेस्ट रेट लोन अमाउंट का three point two percent, processing fee आपका एक हजार निन्यानवे रुपया, जीएसटी एक सौ संतानवे रुपया और आपका इंटरेस्ट रेट छब्बीस सौ चालीस रुपया। तो आपको पर मंथ ईएमआई आपको छह महीने तक उनतीस सौ चालीस रुपया पे करना पड़ेगा। यानी कि पंद्रह हजार का लोन लेते हो, प्रोसेसिंग फी और जीएसटी को माइनस करके आपका यहाँ पे तेरह हजार सात सौ चार रुपया ट्रांसफर किया जाता है। और पंद्रह हजार का लोन लेते हो तो interest rate, processing fee, GST के साथ टोटल रिपेमेंट करना पड़ता है आपको सत्रह हजार छह सौ चालीस रुपये। यानी कि आपको कम से कम इंटरेस्ट रेट में ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड करता है और ये एप्लीकेशन आरबीआई और एनबीएफसी द्वारा रजिस्टर किया गया एप्लीकेशन है, तो हंड्रेड परसेंट सेफ एंड सिक्योर एप्लीकेशन है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो 10 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने branch loan एप्लीकेशन को डाउनलोड करके लोन के लिए अप्लाई करे, क्योंकि 10 मिलियन तो लोग बेवकूफ नहीं ना होंगे कि यहाँ से लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो गाइज इस पे आप 100% ट्रस्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गाइज सबसे पहले इस एप्लीकेशन का ओरिजिनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक मिल जाता है, वहां पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही इंस्टॉल कर लेते हो उसके बाद इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो, welcome to branch, choose your prefer language. तो गाइस यहां से आपको सिलेक्ट करना पड़ता है लैंग्वेज। लैंग्वेज सिलेक्ट करने के लिए एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो भी लैंग्वेज आप सिलेक्ट करना चाहते हो आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अब आता है आपका यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है take me sign in register, यानी कि आपको इस एप्लीकेशन में लोन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ता है। अगर आपको ब्रांच एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हो तो लर्न मोर पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन के बारे में ज्यादा जान सकते हो। अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आपको रजिस्टर करने के लिए यहाँ पे एरो वाले रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद कुछ समय तक वेट करते हो, ये एप्लीकेशन लोडिंग लेगा और आपको welcome to branch, create on new account और साइन इन। तो यहाँ पे अब आपको क्रिएट करना पड़ता है नया अकाउंट या साइन इन कर सकते हो। यानी कि अगर आप पहले से अगर आप ब्रांच में अकाउंट है तो आपको I have a branch account first वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अगर आप नया अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो, आपके पास कोई अकाउंट नहीं है तो I am new to branch पर आपको क्लिक करना है। तो मेरे को सेकेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है क्योंकि नया अकाउंट क्रिएट करना चाहता हूं। उसके बाद अब आपको चूज करना पड़ता है कंट्री। कभी कभी यहाँ पे नेटवर्क की वजह से प्रॉब्लम हो सकता है, रिट्राई पर क्लिक करोगे कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। तो चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो भी कंट्री से बिलोंग करते हो तो आपको कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अब आपका जैसे ही कंट्री सिलेक्ट कर लेते हो रजिस्टर करना पड़ता है मोबाइल नंबर से या रजिस्टर करना पड़ता है फेसबुक से। तो यानी कि आप किस चीज से रजिस्टर करना चाहते हो, अकाउंट किस चीज से क्रिएट करना चाहते हो। तो गाइज मैं अपना मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना चाहता हूं, तो guys register with phone number वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। आप अपने हिसाब से आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हो। अब आपको रजिस्टर करने के लिए यहाँ पे आपको 10 डिजिट का मोबाइल नंबर फिल करना पड़ता है। वही मोबाइल नंबर आपको फिल करना है जिसमें आपका एसएमएस यानी कि आपका ओटीपी आ सके। तो आपके उसके लिए आपको मोबाइल नंबर जो होगा आपको रिचार्ज होना चाहिए। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। गाइस जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेते हो उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर न्यू अकाउंट का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। रजिस्टर न्यू अकाउंट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। वर्किंग करेगा, कुछ समय तक आपको वेट करना है। और गाइस जैसे ही वेट करते हो तो आपके अपने जो आप मोबाइल नंबर फिल किए होंगे उस पर आपका वेरिफिकेशन करने के लिए ओटीपी आता है, कोड आता है, तो ऑटोमेटिक भी कभी-कभी डिटेक्ट कर लेता है या यहाँ पे आपको नहीं आएगा तो कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो या अगेन से रिसेंट ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपका ओटीपी आएगा और यहाँ पे आपको फिल करना है और आपको कुछ समय तक वेट करते हो तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है ब्रांच एप्लीकेशन में। अब आप यहाँ से दो तरीके से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे apply for loan two minute tap here to get started. तो गाइज यहाँ पे आपको क्लिक करके यहाँ से भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो जिधर से आप अप्लाई करना चाहते हो आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज आपको अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन का ऑप्शन वाले ऑप्शन पर आपको टिक करना है। क्लिक करते हो जैसा ही उसके बाद वर्किंग करेगा, कुछ समय तक वेट करते हो जिसमें अब आपको कुछ कुछ आपको परमिशन देने पड़ते हैं आपके अपने फोन के। तो सबसे पहले इंस्टॉल एप्लीकेशन का, उसके बाद कॉन्टेक्ट आपका नंबर का, उसके बाद एसएमएस का और लोकेशन का। तो आपको परमिशन देने के लिए अलाउ एक्सेस का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। अलाउ एक्सेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके जितने बार भी आपसे परमिशन मांगेगा आपको अलाउ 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 सारे परमिशन को आपको अलाउ अलाउ क्लिक कर देना है। और गाइस जैसे ही आप परमिशन दे देते हो अब आता है आपका आइडेंटिटी टाइप सिलेक्ट करने के लिए टू गेट स्टार्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। आपको आइडेंटिटी टाइप सिलेक्ट करना पड़ता है। तो एरो वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आइडेंटिटी टाइप आधार कार्ड से लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हो या वोटर आईडी कार्ड से लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हो, दोनों में से कोई एक को सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है फिर भी आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज मेरे को आधार कार्ड से लोन के लिए अप्लाई करना है तो आधार कार्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप आधार कार्ड सेलेक्ट करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो अब आता है यहाँ पे आपको आईडी को वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के लिए get ready to submit the following document. तो आपको आधार कार्ड का है और ओरिजिनल गेट हैंडिंग या क्लियर फोटोज, यानी आधार कार्ड का ओरिजिनल फोटो होना चाहिए, उसको अपलोड करना पड़ता है। उसके बाद एक आपका सेल्फी अपलोड करना पड़ता है। तो ये सब सारा चीज अपलोड करने के लिए नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फर्स्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आधार कार्ड का फ्रंट का फोटो और आधार कार्ड का बैक का फोटो अपलोड करने के बाद आपको सेल्फी वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए मैं अपना सेल्फी वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लेता हूं। तो गाइस जैसे ही आप अपना सेल्फी वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लेते हो अब आपका नेक्स्ट पेज ओपन होता है जिसमें आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करना होता है। पर्सनल इंफॉर्मेशन में तीन सिंपल स्टेप कंप्लीट करने पड़ते हैं। फर्स्ट स्टेप में आपका बेसिक इंफॉर्मेशन फिल करना पड़ता है, सेकंड में आपका वर्क इंफॉर्मेशन फिल करना पड़ता है, थर्ड में आपका बैंक का इंफॉर्मेशन फिल करो और आपका लोन अप्रूव होकर के डायरेक्टली आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका Date of birth basic information में तो डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट करने के लिए प्लीज चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का मंथ, ईयर और आपका डेट है तो आपको डेट ऑफ बर्थ आपको फिल कर लेना है। उसके बाद जेंडर, मेल हो, फीमेल हो या अदर हो तो प्लीज चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको जेंडर टाइप सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मैरिटल स्टेटस प्लीज चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सिंगल हो, मैरिड हो, डाइवोर्स हो या विडोज हो तो आप अपने हिसाब से आपको मैरिटल स्टेटस आपको फिल करना है। उसके बाद जिनके नाम से लोन के लिए अप्लाई कर रहे होगे, जिनका आप डॉक्यूमेंट में आधार कार्ड अपलोड किए होगे, उनका फुल नेम क्या है आधार कार्ड पे, तो आधार कार्ड पे जो उनका फुल नेम होगा आधार कार्ड का फुल नेम आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद एक आपको ईमेल आईडी आपको फिल करना पड़ता है। तो चलिए मैं अपना बेसिक इंफॉर्मेशन को फिल करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूं। तो गाइस जैसे ही आप अपना बेसिक इंफॉर्मेशन को फिल कर लेते हो, अब आता है आपका वर्क इंफॉर्मेशन। वर्क इंफॉर्मेशन में आपको एम्प्लॉयमेंट इंफॉर्मेशन फिल करना पड़ता है। एम्प्लॉयमेंट इंफॉर्मेशन में एम्प्लॉयमेंट टाइप फिल करना पड़ता है। एम्प्लॉयमेंट टाइप में प्लीज चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फुल टाइम काम करते हो, पार्ट टाइम काम करते हो, फ्रीलांसर हो या नो वर्क यानी कोई भी काम नहीं करते हो तो आप अपने हिसाब से आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना है। यदि अगर आप सैलरी पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो गए तो पर मंथ आपका अर्निंग होता होगा ना, तो एक महीने में कितने पैसे अर्न कर पाते हो, आपका मंथली इनकम कितना है, तो प्लीज चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना मंथली इनकम आपको चूज कर लेना है। उसके बाद यदि अगर आप कोई कंपनी में काम कर रहे होगे तो वर्किंग सिंस फिल करना पड़ता है, यानी कि कितने सालों से, कितने महीनों से, कितने दिनों से काम कर रहे होगे, तो आपको प्लीज चूज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना जितने भी सालों से कंपनी में काम कर रहे होगे तो आपका मंथ, ईयर और आपका डेट सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं अब अपना वर्क इंफॉर्मेशन फिल करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूं। तो गाइस जैसे ही आप अपना basic information, work information fill कर लेते हो, अब आता है आपका बैंक का इंफॉर्मेशन फिल करने के लिए। बैंक का इंफॉर्मेशन वही फिल करना है जिसमें अगर आपका लोन अप्रूव हो तो डायरेक्टली आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो सकता है। तो आपका bank account active bank account होना चाहिए ताकि आप लोन मतलब कि लोन को निकाल सको या रिपेमेंट भी अगर आप चाहो तो उसी बैंक अकाउंट से भी कर सकते हो। तो आपको बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आपके पास आईएफएससी कोड होना चाहिए, तो आपको आईएफएससी कोड फिल करना पड़ता है, ब्रांच का नाम फिल करना पड़ता है और बैंक अकाउंट का नंबर फिल करो। और जो डॉक्यूमेंट में आप आधार कार्ड का फोटो अपलोड किए होगे उसी पे आधार कार्ड का नंबर होगा, तो आपको आधार कार्ड का आपको नंबर भी फिल कर लेना है। तो चलिए मैं अपना बैंक का इंफॉर्मेशन फिल कर लेता हूं। ये सारे आपके अपने पासबुक पे होगा, तो आपको यहाँ पे बैंक का इंफॉर्मेशन फिल करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सबमिट कर लेना है। तो गाइस जैसे ही सारे डिटेल्स को फिल करने के बाद सबमिट करते हो, कुछ इस तरीके से आपके अपने एप्लीकेशन में ओपन हो जाता है। अगर आपका लोन अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे शो हो जाएगा। अदरवाइज ऊपर में आपको साइड में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ता है। उसके बाद हिस्ट्री का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो अगर आपका लोन अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड की रहोगे तो बैंक अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर हो जाएगा, तो यहाँ पे शो हो जाता है। तो इस तरीके से आपको branch loan एप्लीकेशन के थ्रू लोन लेने का तरीका पता चल गया होगा। बोनस टिप्स की अगर मैं बात करूं, अगर आपको कोई भी कारणवश branch loan एप्लीकेशन के थ्रू लोन अप्रूव नहीं होता है तो नीरा एप्लीकेशन से, Kreditbee एप्लीकेशन से, Fibe एप्लीकेशन से लोन के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या प्रोसेस है, इस पे प्रॉपर वीडियोस बना करके वीडियो का लिंक दे दिया हूं डिस्क्रिप्शन में या आई बटन में, वीडियोस को देखो और आपका 110% लोन अप्रूव होकर के डायरेक्टली आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, क्योंकि सारे एप्लीकेशन आरबीआई और एनबीएफसी द्वारा ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है, तो 100% सेफ एंड सिक्योर एप्लीकेशन है और आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना। तो मिलते हैं ऐसे ही नए और लोन एप्लीकेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।